Hello friends, welcome back to my channel. आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ नवरात्रि स्पेशल थाली। भाई नौ दिन अलग अलग तरह की चीज़ें बनाकर खाओ। इसमें जितनी भी चीज़ें मैंने शेयर की है ना, वो जल्दी बन जाती हैं, तो आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। फटाफट से इसे बनाना शुरू कर दिए हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बनाएंगे आलू। तो एक पैन में आपको लेना है एक चम्मच oil, साथ में लेना आधा चम्मच ज़ीरा और इसे ना आप हल्का सा भुनने देना। फ्लेम को आप मीडियम टू लो रखना। ये भुन गया है, इसमें डाल देना हरी मिर्च। एक हरी मिर्च हमने ली है। देखिए यहाँ पर ना कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो आप लोग व्रत में नहीं खाते होंगे ना, तो इसे स्किप कर देना। चार आलू लिए हमने उबले हुए, जिससे हमने इस तरीके से सिंपली कट कर लिया है। और इसे ना आप पहले अच्छे से भून लेना, हल्का सा गोल्डन कलर आ जाए। जब ये आलू भून जाता है ना, टेस्ट इसका तभी बहुत अच्छा आता है। ये हो गया, इसमें डालेंगे सेंधा नमक जो व्रत में खाया जाता है, जिसे लाहौरी नमक भी कहते हैं, फिर पिंक salt भी कहते हैं। साथ में Black Papper यानी कि काली मिर्च पाउडर। तो ये चीज़ें ना आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करना। धनिया पाउडर, साथ में हम इसमें डालेंगे अमचूर पाउडर थोड़ा सा। अब धनिया पाउडर, अमचूर पाउडर कई लोग नहीं खाते, तो ये चीज़ें ना आप अपने हिसाब से कर लेना। तो यहाँ मथुरा में तो इस तरीके से बनाते हैं, मैं वैसे ही आपके साथ सारी चीज़ें शेयर करूँगी। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं और बस आपको एक दो मिनट और भूनना है। फ्लेम को रखना मीडियम टू लो। अच्छा, यहाँ पर ना आप चाहें तो इसमें पनीर भी डाल सकते हैं, तो छोटा छोटा पनीर कट करके डाल सकते हैं। फिर ये डाल दें लास्ट में हरा धनिया। और यहाँ पर ये हमारे सूखे आलू बनकर तैयार हो गए हैं। इन आलूओं को आप दही के साथ, चटनी के साथ खा सकते हैं, वो भी आगे आपके साथ में शेयर करूँगी मैं। तो यहाँ पर अब हम बनाएंगे आलू का मसाला डोसा के लिए। हम व्रत वाला डोसा भी बना रहे हैं। पैन में आपको लेना एक चम्मच oil, आधा चम्मच jeera और यहाँ पर ये चीज़ें हल्का सा भुन जाए, फ्लेम को आप लो कर देना। और कुछ मूंगफली के दाने लिए हैं बारह से पंद्रह, इसे भी आप हल्का सा भून लेना लो फ्लेम पर। और यहाँ पर हमारे मूंगफली के दाने भुन गए हैं। हरी मिर्च लिया हमने एक या दो भी आप ले सकते हो, आपको जितना पसंद है आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। यहाँ पर ये भी हो गया है। आप ले लेना कुछ कड़ी पत्ता, आठ से दस कड़ी पत्ता आप ले लेना और इस तरीके से उसको तोड़ के आप इसमें डाल देना। हल्का सा इसको भी आप मिक्स कर देना। कई लोग व्रत में ना तिल भी खाते हैं, तो आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा तिल डाल सकते हैं, बाकी ये ऑप्शनल है। और यहाँ पर हमने लिए हैं उबले हुए आलू, जिसे हमने हल्का सा मैश कर लिया है। तो दो बड़े आलू हमने लिए हैं, वो भी इसमें डाल देते हैं। और अब हम इसमें ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो इसमें डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर, साथ में सेंधा नमक जो व्रत वाला नमक होता है, थोड़ा सा ये आमचूर पाउडर और काली मिर्च पाउडर।
लास्ट में ये हरा धनिया। अब यहाँ पर ना सभी चीज़ों को आप अच्छे से मिक्स कर लेना। यहाँ पर देखिए जितनी चीज़ें हम बना रहे हैं ना, मान लीजिए आप आमचूर पाउडर नहीं खाते हैं तो फिर आप यहाँ पर उसकी जगह नींबू का रस यूज़ कर सकते हैं, वो तो सभी यूज़ करते हैं, तो वो भी व्रत में होता है। आलू के बड़े टुकड़े देना तो उसे आप हल्का सा मैश कर देना। और यहाँ पर ये हमारा मसाला बनकर तैयार हो गया है। साइड में रख देते हैं। अब बनाएंगे aloo ki sabji. और एक चम्मच oil लिया है, आधा चम्मच jeera लिया है। इसे आप पहले भुनने देना, उसके बाद में आप इसमें डाल देना हरी मिर्च। तो यहाँ पर हमने एक हरी मिर्च ली है। अब इन चीज़ों को हल्का सा आप इस तरीके से भून लेना। हरी मिर्च भुनने से क्या होता है, इसका जो तीखापन होता है ना वो कम हो जाता है। अब यहाँ पर ना ये हो गया है। इसके बाद में आप इसमें डाल देना थोड़ा सा पानी। इससे क्या होता है, पैन का जो टेम्परेचर है ना वो कम हो जाता है। और यहाँ पर हमने लिया है हंड्रेड ग्राम दही, यानी कि एक कप से थोड़ा सा कम। हल्का सा उसको हमने फेंट लिया था, उसमें पानी डाल दिया था थोड़ा सा और उसे हमने पैन में डाल दिया था। अब डालते ही आपको उसे लगातार चलाना है और तब तक चलाना है जब तक कि उसमें बबल्स नहीं बनने लग जाते हैं। फ्लेम को मीडियम कर देना है डालने के बाद में, और इसे इस तरीके से लगातार चलाते रहना। तो यहाँ पर बीच में आप देखेंगे, आपको दिखेगा धीरे धीरे से बबल्स बन रहे हैं और यहाँ पर ये हमारा दही पककर तैयार हो गया है। और अब यहाँ पर हमने लिए हैं दो उबले हुए आलू जिसे हमने मैश कर लिया है, वो इसमें डाल देते हैं। ध्यान रखना इस सब्ज़ी में दही कैसे आपको डालना है, थोड़ा सा पानी डाल देना ताकि पैन का टेम्परेचर कम हो जाए। फ्लेम को लो कर देना और दही डालने के बाद उसे लगातार चलाना, फ्लेम को मीडियम कर लेना। बहुत सिंपल है, बहुत इजी है, इससे टेस्टी सब्ज़ी बनती है। थोड़ा सा पानी डाल दिया है, बट अभी हम ना इसकी आलू की मतलब थोड़ा सा पतली सब्ज़ी बनाएंगे ना dosa के हिसाब से, तो थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा डाला है। नमक डाल दिया, सेंधा नमक, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, और यहाँ पर जाएगा इसमें थोड़ा सा ये धनिया पाउडर, और लास्ट में जाएगा इसमें आमचूर पाउडर। और यहाँ पर ना यदि आपके पास में भुना हुआ ज़ीरा पाउडर है तो आप इसमें डाल सकते हैं, वरना आप इसको स्किप कर सकते हैं। तो भुना हुआ ज़ीरा पाउडर आप यहाँ पर ले लेना बिल्कुल एक तिहाई चम्मच। अच्छा टेस्ट आता है, नहीं है तो कोई नहीं, आपने jeera तो डाला ही है। मिक्स कर देना और जो भी आलू के बड़े पीसेस लगते हैं ना उसे आप इस तरीके से मैश कर देना और ढककर आप इसको कम से कम दस मिनट के लिए पकाना मीडियम टू लो फ्लेम पर। और यहाँ पर डाल देना इसमें लास्ट में हरा धनिया। सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। आप कूटू की पूड़ी बनाएं या फिर dosa बनाएं, आप ये ना ज़रूर बनाना, बहुत अच्छी लगती है, थोड़ा सा तीखी सी, थोड़ी सी खट्टी सी। तैयार है। अब यहाँ पर और तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर हमने लिए हैं 150 ग्राम जितना पीनट। इसे हमने पहले ही रोस्ट कर लिया था माइक्रोवेव में थ्री मिनट्स के लिए। आप चाहें तो कढ़ाई में भी उसको सिंपली ड्राई रोस्ट करके इसका छिलका इजीली रिमूव कर सकते हैं।
और यहाँ पर ये इसमें हम डाल देंगे, थोड़ी सी हमने इसमें से बचा ली थी, बाकी का हम पाउडर बना लेंगे। पाउडर बनाने के लिए ना इसे ज़्यादा मत चलाना, कुछ सेकंड के लिए चलाना, फाइव सेकंड्स में ये इस तरीके से हो जाता है। ज़्यादा चलाओगे ना तो ये मूंगफली ना oil रिलीज़ कर देगी, आपस में चिपक जाएंगी। तो इसे आपको दरदरा रखना है इस तरीके से। यहाँ पर हमने साबूदाना लिया है, तो यहाँ पर हमने 400 ग्राम जितना साबूदाना लिया था, जिसे हमने चार घंटे के लिए भिगो के रखा था। आप चाहें तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं। साबूदाना में ना जो आप पानी लास्ट में रखेंगे ना तो डेढ़ इंच जितना पानी ऊपर रखना बस। साबूदाना इसी तरीके से अपने आप ही उतना ही सोख करके वो रेडी हो जाता है। इसमें से हम कई चीज़ें बनाएंगे। तो सबसे पहले हम खिचड़ी बनाएंगे। तो ये भुना हुआ मूंगफली का पाउडर, साथ में हमने हरी मिर्च ली है और इसी के साथ में यहाँ पर उबले हुए आलू हैं हमारे पास में दो, इसे हमने इस तरीके से कट कर लिया है। ना होना तो आप इसकी जगह कच्चा आलू ले लेना, इतना ही इसको कट कर लेना, फिर आप इसे oil में फ्राई कर लेना। यहाँ पर कढ़ाई में आपको लेना है oil. Oil आपको लेना है दो चम्मच, ज़्यादा oil की ज़रूरत नहीं है। साबूदाना ना बिल्कुल भी oil एब्जॉर्ब नहीं करता है, इसीलिए ज़्यादा oil मत लेना। आधा चम्मच jeera ले लेना। और यहाँ पर ना जो उबले हुए आलू हमने लिए ना, उसे आप oil में हल्का सा भून लेना, टेस्ट इससे अच्छा आता है। उबले हुए आलू नहीं है तो कच्चे आलू जो आप लेंगे ना, उसे आप ज़ीरे से पहले oil में फ्राई कर लेना, तो वो भी सही से तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पर आलू भुनकर तैयार हो गए हैं। थोड़े से कड़ी पत्ता लिए हमने दस से बारह, वो इसमें डाल दिए हैं। और साथ में यहाँ पर हमने ली है हरी मिर्च। इसमें ना भुनी हरी मिर्च का टेस्ट अच्छा लगता है, तो मैंने एक चम्मच भर के इसमें डाल दी है, बाकी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हल्का सा आप इन चीज़ों को भून लेना। और जो साबूदाना हमने भिगो के रखा था ना, उसमें से हमने चार कप साबूदाना लिया है। तो यहाँ पर उसे हमने प्लेट में अलग निकाल लिया है और ये इसके ऊपर आप डाल देना। फ्लेम को आप अभी रखना मीडियम टू लो। और अब यहाँ पर हम डालेंगे मूंगफली का पाउडर, जो हमने भून के मूंगफली इस तरीके से पाउडर डालोगे ना, बिल्कुल अलग अलग दाने बनेंगे। तो चार चम्मच भरकर आपको इसमें डालना है मूंगफली का पाउडर, चार कप साबूदाना भीगा हुआ और साथ में चार ही चम्मच आपको मूंगफली का पाउडर लेना है। तो ये आप रेशियो रखना, एक कप साबूदाना और एक बड़ा चम्मच भरकर मूंगफली का पाउडर, बिल्कुल परफेक्ट रहता है। नमक डाल दिया हमने व्रत वाला सेंधा नमक, और साथ में इसमें आपको डालना है काली मिर्च पाउडर। तो आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर हमने इसमें डाल दिया है। थोड़ा सा नींबू का रस डाल देना, अच्छा टेस्ट आता है। बाकी किसी को यदि हल्का सा खट्टा भी पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हो, बाकी टेस्ट अच्छा आता है, आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसे ना आप मिक्स कर लेना अच्छे से। साबूदाना को आप आराम से अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। कई लोगों को डाउट रहेगा कि साबूदाना टूट सकता है, गल सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। मूंगफली का पाउडर करके डालना, आप चाहें तो थोड़ा सा पाउडर और ऐड कर सकते हो, वो इसका टेस्ट ख़राब नहीं करेगा, अच्छा करेगा। मूंगफली का पाउडर ही मेन रीज़न होता है कि साबूदाना का हर एक दाना अलग-अलग रहता है। आप इसे इस तरीके से मिक्स कर लें, फिर आप इसको दो तीन मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर ढक के रख देना।
और फिर आप इसको चेक करना। तो यहाँ पर अभी हमने गैस को तो बंद कर दिया है और मैं आपको दिखा देती हूँ, इसका हर एक दाना अलग अलग है, परफेक्टली कुक्ड है, बिल्कुल जो स्पंज वाला दाना रहता है ना वैसा दाना है। लास्ट में डाल देंगे हम इसमें हरा धनिया। अच्छा, यहाँ पर ना इस रेसिपी में मैं जितनी भी चीज़ें बना रही हूँ, आपको कुछ भी कंफ्यूजन रहता है ना किसी भी रेसिपी को लेकर, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। और ये रहा एकदम परफेक्ट खिला खिला साबूदाने की खिचड़ी। बंद कर देते हैं, तैयार हो गई है। अब यहाँ पर हम बनाएंगे जिससे आप वड़ा और साबूदाना आलू का परांठा बना सकते हैं। तीन उबले हुए आलू, हरी मिर्च डाल दी है, आधा चम्मच डाल देना jeera, साथ में आपको यहाँ पर इसमें डालना है नमक, जो व्रत वाला सेंधा नमक होता है, तो ये आधा चम्मच से थोड़ा सा कम नमक हमने डाल दिया है, कम है थोड़ा सा और डाल दिया है। और यहाँ पर इसमें डाल देना आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधा चम्मच आमचूर पाउडर इसमें डालेंगे, नहीं तो आप नींबू का रस भी इसमें डाल सकते हो, आधा नींबू का रस ले सकते हो। और धनिया पाउडर आधा चम्मच और चार बड़े चम्मच भरकर आपको लेना है मूंगफली का पाउडर, हरा धनिया। अब सभी चीज़ों को ना आप अच्छे से मिक्स कर लेना, आलू को अच्छे से मैश कर देना। आलू अच्छे से मैश इसलिए कर देना वरना ये जो पराठे बड़े तो बन जाएंगे, पराठे बनाओगे ना तो दिक्कत आएगी। तो यहाँ पर ये इस तरीके से मसाला एक बनकर तैयार हो जाता है। और अब यहाँ पर आपको लेने हैं चार चम्मच भुनी हुई मूंगफली, साथ में आधा कप ड्राई कोकोनट और एक हरी मिर्च लेना, या फिर दो ले सकते हो, इस तरीके से इसमें तोड़ के डाल देना। नमक डाल देना स्वाद अनुसार और एक चम्मच लेना दही। दही खट्टा नहीं होना चाहिए, फ्रेश हो तो अच्छा है। और इसमें डाल देना पानी। जब पानी ना बाद में भी आप इसमें डाल सकते हो, तो पहले जितना ज़रूरत हो उस हिसाब से पानी डाल के सिंपली जैसे चटनी बनाते हैं वैसे आप इसको पीस लेना। पानी हमने इसमें और भी डाला था क्योंकि जो कोकोनट रहता है ना वो काफ़ी पानी एब्जॉर्ब करता है। तो यहाँ पर ये व्रत वाले कोकोनट की चटनी तैयार है। तड़का लगाएंगे तो यहाँ पर हमने लिया है oil. तो ये आपको लेना है एक छोटा चम्मच इतना oil. जैसे ही ये गर्म हो जाएगा ना, आप इसमें डाल देना थोड़ा सा jeera और कड़ी पत्ता। तो यहाँ पर हमने लिया है एक तिहाई चम्मच jeera, इसे भून लेना, उसके बाद में कड़ी पत्ता डालना। अच्छा, यहाँ पर इस रेसिपी में जितनी भी मैं oil यूज़ कर रही हूँ ना, वो बस एक ही oil है, जो कि मूंगफली का तेल आता है ना मार्केट में, पीनट oil, वो आपको इजीली मिल जाता है, वो व्रत में भी होता है, तो वो मैंने सभी चीज़ों में यूज़ किया है।
बाकी आप व्रत में जो भी oil घी यूज़ करते हो अपने घर पर वो आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर कड़ी पत्ता इसमें हमने डाल दिया है और ये तड़का डाल देंगे इसके ऊपर। और ये तैयार हो गई है हमारी व्रत वाली कोकोनट की चटनी। बहुत टेस्टी लगती है खाने में। ये वड़े हैं या पराठे हैं या फिर ड्राई आलू हैं। और बनाएंगे हरी वाली चटनी। तो यहाँ पर हंड्रेड ग्राम हमने हरा धनिया लिया है, जिसे अच्छे से हमने क्लीन करके वॉश कर लिया है। चार हमने हरी मिर्च ली है, आधा चम्मच jeera हमने लिया है। साथ में यहाँ पर हमने लिया है व्रत वाला नमक, नमक स्वाद अनुसार, आधा नींबू का रस। आप चाहें तो आधा और बाद में डाल सकते हैं, या फिर ये जितना आपको खट्टा चाहिए उस हिसाब से कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी डाल देना आप इसमें और सिंपली आप इसको पीस लेना ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल के। तो यहाँ पर ये हमारी व्रत वाली हरी चटनी बनकर तैयार हो गई है। कितनी इजी और सिंपल रेसिपी है ना। कलर परफेक्ट है, थिकनेस बिल्कुल परफेक्ट है। अब व्रत में भी आप चटनी बनाकर खा सकते हैं, वो भी दो दो तरह की। और अब यहाँ पर आपको लेना है दही। तो हमने थिक दही लिया जिसे हमने पहले ही फेंट लिया था थोड़ा सा। इसमें डालेंगे एक चम्मच पिसी हुई चीनी का पाउडर और इसे आप अच्छे से मिक्स कर लेना। आप दही में पानी मत डालना, आप इसको ऐसे बीट कर लोगे ना तो एकदम इसका क्रीमी टेक्सचर आ जाता है। यहाँ पर हमने सेब है, केला है, अंगूर है जिसे हमने कट कर लिया है, वो इसमें डाल देते हैं। और यहाँ पर आप चाहें तो मैंगो भी कट कर सकते हैं और इसे आप मिक्स कर लेना। अच्छा, यहाँ पर देखिए फ्रूट्स है ना, ये भी अपना जूस रिलीज़ करते हैं। थोड़ी देर बाद ये थोड़ा सा वैसे टेक्सचर का हो जाएगा, अभी थिक लग रहा है। और यहाँ पर आप ना इसमें थोड़े से अनार के दाने डाल देना, अच्छा लगता है दिखने में, टेस्ट भी अच्छा आता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। ये दही वाली फ्रूट क्रीम तैयार है। अब यहाँ पर बनाएंगे डोसे का बैटर। कूटू का आटा ले लेना, एक कप लेना, दो कप जितना भी आप बनाना चाहें। और अब यहाँ पर लेना थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और व्रत वाला नमक ले लेना, यानी कि सेंधा नमक। और इस तरीके से आप चाहें तो स्पून ले सकते हैं, चाहें तो ये विस्क ले सकते हैं। थोड़ा सा पानी डालना, मिक्स करना। जो कूटू का आटा होता है ना, वो काफ़ी पानी एब्जॉर्ब करता है। एक साथ मत डालना, थोड़ा थोड़ा करके आपको इसका बैटर तैयार करना है। जैसे आप बेसन के पकौड़े वगैरह बनाने के लिए बैटर बनाते हो ना, जैसी कंसिस्टेंसी आप रखते हो वैसे ही आपको इसकी रखनी है। थोड़ा थोड़ा पानी डालना, जैसे पानी डालते जाओगे ये फिर से एब्जॉर्ब करेगा। पाँच मिनट के लिए ना आप इसको ऐसे ही रख देना। अभी थोड़ा सा थिक है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी और ऐड कर देते हैं। अच्छा, यहाँ पर ध्यान रखना, कूटू का आटा ही लेना, सिंघाड़े का आटा नहीं लेना, वरना डोसा नहीं बनेगा। बैटर तैयार है। अब सबसे पहले हम हाथों पर oil लगाएंगे। अभी हम वड़े और पराठे के लिए बना लेते हैं। तो यहाँ पर ना वड़े के लिए आपको थोड़ा सा कम लेना है ये, जितना आप रोटी वगैरह के लिए लेते हो ना उतना, क्योंकि oil में जाके भी ना ये फूलता है जब आप इसको फ्राई करते हो। तो ये हमने एक बना लिया है। ऐसे ही वड़े के लिए आप बना कर रख लेना इस तरीके से। अब हाथों पे हम थोड़ा सा oil लगाएंगे, हाथों पे चिपकने लगे ना तभी oil लगाना है, हर बार की ज़रूरत नहीं है। और अब आप जिससे आप कोई भी स्टफ पराठा बनाते हो उसके लिए जितना आप डो लेते हो ना उतना आप लेना। इसी से हम पराठा बनाएंगे इसका। तो ये भी तैयार हो गया है। अब सबसे पहले हम वड़े फ्राई कर लेते हैं। वड़े के लिए सबसे ज़रूरी बात है oil का टेम्परेचर कैसा होना चाहिए। Oil का टेम्परेचर जैसे आप पूड़ी वगैरह तलते हो ना वैसे होना चाहिए, यानी कि आपको फ्लेम को रखना है मीडियम टू हाई। और जब तक कि वो थोड़ा सा सिक नहीं जाते आप उसको नहीं पलटना। और यदि oil का टेम्परेचर कम होगा ना तो ये oil एब्जॉर्ब कर सकता है और टेम्परेचर कम पड़ना ये इतनी क्रिस्पी भी नहीं बनती, इसलिए ध्यान रखना फ्लेम को आप मीडियम टू हाई ही रखना पूरे टाइम तक। और इसको बीच बीच में पलटते हुए आप अच्छा गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लेना। ये हमारा फर्स्ट बैच फ्राई होके तैयार हो गया है। दिखने से ही पता चल रहा है कितनी अच्छे से क्रिस्पी है, बाहर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट। इसी तरीके से और भी बनाकर तैयार कर लेना। अब हम बनाते हैं पराठा। अब इसे ना एक पॉलीथिन लेना, उस पर आप oil लगा देना। ये इस तरीके से कोई भी साड़ी वगैरह की खाली पॉलीथिन होती है ना ट्रांसपेरेंट वाली, इस तरीके से आप ले लेना और इसे आप इस तरीके से सेंटर में रखना और इसे आप बीच में इस तरीके से प्रेस कर देना और इसे आप हल्के हाथ से इस तरीके से दबा के बढ़ाते हुए जाना। तो कोशिश करना आप इसे बिल्कुल एक जैसा बेलने की, और बहुत आराम से हो जाता है। इसीलिए मैंने कहा था आलू अच्छे से मैश कर लेना, कद्दूकस मत करना आप उसको, बस हाथ से ही अच्छे से मैश कर लेना। कद्दूकस करोगे ना तो गीला ज़्यादा हो जाएगा। और यहाँ पर हमने इसे बेल कर तैयार कर लिया है। हल्का सा थिक रखना आप इसको, सेकते वक्त ये और भी पतला अपने आप हो जाता है। यहाँ पर हमने इसे तवे पर डाल दिया है और सिंपली इसे हम तल लेंगे। और आप चाहें तो यहाँ पर जैसे हमने मूंगफली का तेल लिया है वो ले सकते हैं, चाहे तो आप घी ले सकते हैं। और जैसे आप पराठा बनाते हो वैसे आप इसको बना लेना। और ये भी है ना हाई फ्लेम पर सिकता है, तो यहाँ पर ये भी सिककर तैयार हो गया है। अब डोसा बनाना है। डोसे के लिए आपको क्या करना है, इस तरीके से बैटर लेना, बीच में डालना और बैटर को ना आपको इस तरीके से फैलाना है एक जैसा और एक ही डायरेक्शन में करना है। और जब तक वो पूरा फैला नहीं लेते हो ना आप करछी को बीच में नहीं उठाना, बहुत आराम से बनता है। और इसके ऊपर लगा देना आप oil इस तरीके से, और एकदम पतला बनाने की कोशिश मत करना। आप इस पर बैटर डालोगे ना ये खुद भी पतला हो जाता है, इसलिए बैटर थोड़ा सा ज़्यादा लेना। और ये इस तरीके से oil इसके ऊपर डाल देना और दोनों ही साइड से आप इसे अच्छे से सेक लेना। और ये भी ना बहुत क्रिस्पी बनता है, दोनों ही साइड से यहाँ पर हमने इसको अच्छे से सेक लिया है इस तरीके से प्रेस करते हुए।
और जो आलू का हमने मसाला बनाया था मूंगफली डाल के, वो इसमें डाल देते हैं। अच्छा, यहाँ पर ना आप चाहें तो पनीर भी इसके ऊपर कद्दूकस करके डाल सकते हो। इस तरीके से इसको प्रेस कर देना और एक साइड में आप इसको डालना ताकि आप इसको फोल्ड कर सकते हो। आप इसकी लेयर देख सकते हैं, एकदम पतला बना है, जैसे रेगुलर डोसा बनता है ना वैसे ही बनता है। और व्रत में और डोसा बनाकर देखना बहुत टेस्टी लगता है। कोई दही नहीं, कोई सोडा डालने का टेंशन नहीं, बस पानी में घोलो और बना लो। डोसा तैयार है। अब यहाँ पर हम सर्व कर लेते हैं, सभी चीज़ें तैयार है। aloo ki sabji तैयार है, यहाँ पर ये हमारे सूखे आलू तैयार है, साथ में यहाँ पर है ये फ्रूट वाला रायता और ये दही हमने लिया, इसमें डाल दिया थोड़ा सा नमक, साथ में काली मिर्च पाउडर हल्का से इसे मिक्स करना और इसके ऊपर आप डाल देना थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा। और ये देखिए साबूदाना, हर एक दाना अलग अलग, थोड़ा सा ठंडा हो जाता है ना तो ये और अच्छे से सेट हो जाता है। इसे भी सर्व कर लेते हैं। और sabudana khichdi तो ऐसी चीज़ है जिसे आप किसी भी व्रत में बना सकते हैं, तो ये प्रोसेस ज़रूर ट्राई करना। और ये रहा जी अपना साबूदाना आलू का पराठा, और ये दूसरा भी पराठा, और साथ में ये रहा जी डोसा, और ये है कटलेट। और यहाँ पर रख देते हैं थोड़ा सा ये डोसा वाला मसाला, पराठे के साथ भी इसको खा सकते हैं आप। और ये रही जी व्रत वाली नारियल की चटनी और व्रत वाली हरी वाली चटनी। अब देखिए इतनी सारी चीज़ें हो गई हैं ना। और यहाँ पर ये घर में आम थे तो वो मैंने कट करके रख दिए हैं। अब आप चाहे तो पूरी थाली बनाएं, चाहे तो आपको इसमें से जो भी पसंद आया हो वो बनाएं। बना कर देखना, घर वाले खुश हो जाएंगे। और व्रत में नौ दिन के व्रत है, अलग अलग चेंज कर करके बनाइए। यदि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना। कमेंट करके बताना रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you.